जय हिंद, नमस्कार, मैं विराट चौधरी। आज का ये वीडियो स्पेशली भारत और चीन युद्ध की जो स्थितियां बन रही है उन पर, विशेष करके जो लोगों के मन में ख्याल है, आपके भी मन में ख्याल होगा कि बार बार जब हिंसक झड़पें हो रही है वहां पर हथियार का उपयोग क्यों नहीं हो रहा, क्या वहां पर जवानों के पास में हथियार नहीं होते? अभी आपने तवांग का रिसेंटली एक वीडियो देखा होगा जिसमें भारतीय जवान चीनियों को खदेड़ रहे हैं लाठियों की मार मार के, और जिसको बड़े चाव से आप सबने और हमने शेयर भी किया है कि भारतीय जवानों की बहादुरी दिखाई भी है वहां पर कि कैसे पूरे चीनी मिनी चाव को रवाना कर दिया। इसके पीछे क्या रीजन है, क्यों वहां पर गोलीबारी नहीं होती, क्या वहां पर गोलियों से जंग कभी नहीं होगी, और ये कब से शुरुआत हुई थी इसकी, इसके पीछे क्या रीजन है, क्यों बार बार चाइना भारत की सीमा में एंटर करने की कोशिश करता है, क्या इसके पीछे पूरा का पूरा जो लॉजिक है उसको समझते हैं आज के इस वीडियो। वीडियो ध्यान से देखिए, आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। पूरे के पूरे आपके पहलू में समझाऊंगा कि कहां पर क्या मिस्टेक हुई और उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध हुआ था भारत चीन, उसमें भारत के हार के क्या मुख्य कारण थे और चीन की जीत के क्या मुख्य कारण। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो की। सबसे पहले भारत चीन युद्ध हम शुरू करें। अगर भारत चीन युद्ध क्यों नहीं होता उसके पीछे रीजन बता देता हूं। भारत चीन, अब आप सभी को पता है कि बार बार हिंसक झड़पें हो रही है लेकिन युद्ध नहीं होता। युद्ध नहीं होने के पीछे का रीजन क्या है, क्योंकि जब उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ था, उन्नीस सौ बासठ में जब युद्ध हुआ था तो वो युद्ध इस प्रकार नहीं हुआ है जिस प्रकार रूस और यूक्रेन में भी युद्ध चल रहा है। मैं आपको बता दूं, रूस और यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है ना, इस प्रकार वो युद्ध नहीं हुआ था। ये युद्ध शुरू हुआ था बीस अक्टूबर को, ठीक है, बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। चीन ने बिना किसी इंफॉर्मेशन के ही भारत पर सीधा हमला बोल दिया था। कहां पर? लद्दाख से। चीन ने सीधा ही हमला बोल दिया लद्दाख से और अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों पे उन्नीस सौ बासठ में बीस अक्टूबर को। और ये युद्ध खत्म कब हुआ था? एक महीने बाद में, यानी इक्कीस नवंबर को उन्नीस सौ बासठ को इन्होंने युद्ध खत्म भी कर दिया था। तो इसमें चीन ने जिस प्रकार से भी रूस ने युद्ध यूक्रेन के साथ किया है तो उसमें उन्होंने पहले अलर्ट दिया उनको, इस प्रकार का उन्होंने कोई भी काम नहीं किया, उन्होंने सिर्फ एक धोखा किया। धोखा किस कारण किया? क्योंकि उस समय हमारे तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने पंचशील समझौता किया था, जिसके बाद में उन्नीस सौ चौपन में, उसके बाद में बोला हिंदी चीनी भाई भाई। तो हम भारतीय हर चीज को दिल से मान लेते हैं, लेकिन चीनी बहुत चालबाजी थे। इन्होंने क्या किया, उस चीज को दिल से नहीं माना। भारतीयों ने सोचा हिंदी चीनी भाई भाई, ये बार बार गतिविधि करते रहे बॉर्डर एरिया के आसपास में। और इन्होंने क्या किया, उसके बाद में उन्नीस सौ बासठ में बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को इन्होंने भारत पर आक्रमण कर दिया। अब उस समय क्या हुआ था कि जो गलवान घाटी जो आप देख रहे हो, उस समय जो अक्साई चीन था या अरुणाचल प्रदेश का जो हिस्सा जहां पर इन्होंने अटैक किया था, उस अटैक में मैं आपको बताऊं, ये उसी समय की फोटो है।
यहां पर इन्होंने हमला किया था। ये जो अक्साई चीन है अब ये चाइना के अंडर में है, ठीक है, अब ये चीन का हिस्सा हो गया। यहां पर इन्होंने एक अटैक किया, दूसरा यहां पर, ये जो हिस्सा आपको दिख रहा है अरुणाचल प्रदेश के आसपास का, यहां पर, यहां पर भारतीय सेना लगभग थी दस हजार से बारह हजार मात्र, दस हजार से बारह हजार भारतीय सैनिक थे और इन्होंने अस्सी हजार सैनिकों के साथ पर यहां पर हमला किया। अस्सी हजार सैनिकों के साथ में इन्होंने भारत पर हमला कर दिया। अब आपको पता है कि दस हजार जवान कितने देर तक उनका सामना कर पाते और यहां पर लगभग भारत के सवा तीन हजार यानी तीन हजार से भी ज्यादा जवान शहीद हो गए। उसके बाद में चाइना ने एक तरफा युद्ध विराम की घोषणा भी कर दी थी। अब इस युद्ध विराम में जो उन्होंने चाइना ने की थी उसके पीछे भी कुछ रीजन थे और इस युद्ध के कारण ये जो अक्साई चीन का हिस्सा था, जो कि भारत पहले ये लद्दाख का हिस्सा था, भारत का ये मानना था कि ये लद्दाख का हिस्सा है, उसके बाद में इस युद्ध में चीन ने लगभग भारत के तैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर पर कब्जा कर लिया। तैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर पर कब्जा कर लिया था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। और ये जो सीमा आप देख रहे हो ये वाली, ये है एलएसी। ये जो भी आपको रेड कलर की हल्की हल्की दिख रही है ये एलएसी है। एक होती है एलओसी, एक होती है एलएसी। एलओसी भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा है वो है एलओसी। भारत पाकिस्तान के बीच की जो सीमा है वो है एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल। और भारत और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है वह है LAC, line of actual control. यानी एक्चुअल में जहां पर अभी जो लाइन मान रखी है उसी का कंट्रोल मान रखा है। मैकमोहन रेखा आपने सुना होगा, मैकमोहन रेखा और भारत पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा। तो इन्होंने इस हिस्से पर जब कब्जा कर लिया था उन्नीस सौ बासठ में, उसके बाद में इन्होंने क्या किया, युद्ध विराम की घोषणा कर दी। इसके पीछे इनके कई मंसूबे थे। सबसे बड़ा पहले तो हार का जो भारत का कारण था खुफिया एजेंसी की नाकामी, क्योंकि उस समय भारत की जो खुफिया एजेंसी थी वो इतनी अलर्ट नहीं थी, उन्होंने ये अनुमान ही नहीं लगा पाए कि चाइना अटैक कर देगा। आज करो देखिए, आज ऐसी हिम्मत भी नहीं कर सकता, क्योंकि अभी आपने देखा होगा जैसे ही चाइना ने उधर अपने सैनिक बढ़ाए, इधर भारत से भी अपने सैनिक बढ़ा दिए। चाइना हल्की सी भी इस एरिया में कोई भी एक्टिविटी करता है तुरंत भारतीय सेना एक्टिव हो जाती है। उस समय क्या था कि जो खुफिया एजेंसी है वो ज्यादा अच्छे से एक्टिव नहीं थी, इसलिए उन्होंने कभी अनुमान भी नहीं लगा पाए वो कि ये अटैक कर देंगे। दूसरा, इस समय जब ये अक्साई चीन पर हमला हुआ था तो भारत ने वायुसेना का प्रयोग नहीं किया, जबकि भारत को इस समय वायुसेना का अगर भारत प्रयोग कर लेते तो इस हिस्से को वापस भारत अपने कब्जे में ले सकता था, लेकिन नहीं किया। क्यों? क्योंकि भारत को अमेरिका से इंफॉर्मेशन लेनी पड़ रही थी, खुफिया एजेंसी भारत की तो एक्टिव थी नहीं। अमेरिका इंडिया को इंफॉर्मेशन दिया कि नहीं आप वायु अटैक नहीं कर सकते क्योंकि चीन वहां पर पूरा समृद्ध है, वो पहले से ही तैयारी है। जबकि वास्तविक ये थी कि जब इन्होंने एक महीने में इनका सारा राशन पानी ईंधन विंधन सब खत्म हो गया था, इसीलिए इन्होंने युद्ध विराम किया था, नहीं तो ये भारत के काफी हिस्सों पर और भी कंट्रोल जो अभी बोल रहे हैं वो कंट्रोल लेने की पूरी कोशिश करते।
ठीक है, उसके बाद में अभी जो चल रहा है <coughs> ये उन्नीस सौ बासठ जब युद्ध हुआ था, कृष्ण मेनन जो भारत के रक्षा मंत्री थे, जवाहरलाल जी नेहरू, पंचशील समझौता जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि उन्नीस सौ बासठ में जो युद्ध में हिंदी चीनी भाई भाई का जो नारा दिया था वो इस समझौते के बाद में दिया था। उन्नीस सौ चौपन में यह समझौता हुआ था भारत और चीन के मध्य, ठीक है, उस समय ये नारा दिया था हिंदी चीनी भाई भाई, और इसी की धोखेबाजी में चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया। उसके पीछे एक सबसे बड़ा रीजन ये भी था कि जवाहरलाल नेहरू जो उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे, इनकी एक जो छवि है विश्व भर में वो बहुत ही अच्छे उभरते हुए नेता के रूप में थी। इस छवि को खराब करने के लिए भी उन्होंने इस युद्ध को करने का मेन रीजन ये भी था। आगे देखिए, अक्साई इसके मुख्य कारण थे जो चीन ने हमला किया था उसका मुख्य कारण थे कि अक्साई चीन और अरुणाचल प्रदेश के सीमावर्ती जो इलाके हैं उनमें संप्रभुता, यानी भारत तो बोल रहा था कि ये हिस्से हमारे हैं जैसे लद्दाख का है, और चीन बोल रहा था ये हिस्सा हमारा है। भारत अक्साई चीन को लद्दाख का हिस्सा मानता है और जब जबकि ये मानते हैं शिनजियांग प्रांत का हिस्सा चीन वाले, ठीक है। <clears throat> अब देखिए उस युद्ध में भारत ने क्या क्या खोया, उसके पीछे आप देख रहे हैं एक तो तीन हजार से ज्यादा भारत के जवान शहीद हुए। हाँ, इसमें चाइना के भी खूब जवान शहीद हुए, लेकिन हाँ भारत की संख्या ज्यादा थी क्योंकि चाइना ने आक्रमण किया था। भारतीय सैनिक इस तैयारी में नहीं थे कि ये आक्रमण कर देंगे। उन्नीस सौ बासठ की बात है, ठीक है। इसमें जो मुख्य हिस्सा खोया था वो था अक्साई चीन, ठीक है। और आपको बताऊं, जब भारत चीन का युद्ध हुआ था उस समय पाकिस्तान इतना डरपोक था, ये आज से नहीं है, उस समय से ही डरपोक है। इसने देखो ये गिफ्ट ऑफ चाइना, ये जो हिस्सा है ये इसको जो पीओके यानी पाक अधिकृत कश्मीर है, इसमें से चाइना को गिफ्ट में दे दिया। गिफ्ट में क्या दे दिया कि इसको डर लग गया कि अक्साई चीन पे चीन ने हमला करके हथियार लिया है तो अब हमारे ऊपर भी हमला कर देगा चीन, इसलिए इन्होंने पहले से ही हाथ खड़े करके बोले लो जी हमारा हिस्सा आप गिफ्ट के रूप में स्वीकार करो। और पीओके के इसीलिए चीन और पाकिस्तान की खूब बनती है, क्योंकि चीन डरता है पाकिस्तान डर जाता है, बराबर आमना सामना कभी होता ही नहीं है। तो इन्होंने गिफ्ट के रूप में देखो गिफ्ट ऑफ चाइना, ये गिफ्ट दिया था इन्होंने पीओके में, लगभग 5180 किलोमीटर का जो हिस्सा है वो बिल्कुल फ्री में दे दिया था। <coughs> अब देखो उस युद्ध में हार का जो मुख्य कारण जैसे मैंने बताया था कि भारतीय वायुसेना का प्रयोग नहीं किया, चीन के लगभग अस्सी हजार सैनिक थे जिन्होंने हमला किया था, और जबकि भारत के पास में केवल मात्र दस हजार से बारह हजार ही सैनिक थे जिन्होंने इनका मुकाबला किया। उसमें से लगभग तीन हजार जवान भारत के उस समय शहीद भी हो गए थे, और उसके बाद में एक तरफा युद्ध विराम की घोषणा भी कर दी थी एक महीने बाद में।
अब जो हथियार के बिना अभी जो प्रेजेंट टाइम में जो सबसे बड़ी जो समस्या आ रही है सामने, या जो लोग सुन रहे हैं कि अभी जैसे आपको पता होगा जैसे ही गलवान घाटी का इंसिडेंट हुआ तो रक्षा मंत्री के ऊपर या प्रधानमंत्री के ऊपर ये दावे करने लगे कि भारतीय जवानों के हाथ में हथियार क्यों नहीं है। उसके बाद में रक्षा मंत्री जी ने जवाब भी दिया कि हथियार है, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे के जो एग्रीमेंट है या जो समझौता है उसके कारण हथियार नहीं। अब ये समझौता किन किन के मध्य हुआ था देखिए, ये वो दो लोग हैं जिनके कारण आज बॉर्डर पर यानी एलएसी पर दोनों ही सेनाओं के मध्य कोई भी हथियार का प्रयोग नहीं करता। ये इन दो लोगों के कारण है। एक तो है पीवी नरसिम्हा राव जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में भारत के प्रधानमंत्री थे, और ली पेंग ये चीन के राष्ट्रपति थे उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। इनके मध्य ये समझौता हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, जब पीवी नरसिम्हा राव चीन गए थे। चीन जाके इन्होंने ये समझौता किया कि एलएसी पर जो भी हमारा विवाद है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इस पे जो भी हमारा विवाद है इसको बातचीत से ही सुलझाया जाएगा, कभी भी इस पर सेना के या बल का प्रयोग नहीं किया जाएगा। यह समझौता हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में इन दोनों के मध्य। इसी कारण वहां पर सेना के जवान होते हैं वो हथियार का प्रयोग नहीं करते हैं या गोलीबारी नहीं चलाते हैं, बम ब्लास्ट नहीं करते हैं। मुख्य रीजन ये है। इसके बाद में एक समझौता और हुआ था, इसमें एक तो था कि बल या सेना की जानकारी भी देनी पड़ेगी, यानी अगर वहां पर इस हिस्से में जो भी एलएसी का हिस्सा है इसमें जो भी कोई भी सेना वहां जाके अभ्यास कर सकती है, निरीक्षण कर सकती है, चाहे भारतीय सेना हो चाहे चाइना सेना हो, दोनों निरीक्षण कर सकती है, और साथ में वहां पर जो सैनिकों की है वो जानकारी भी साझा करनी पड़ेगी। दूसरा जो समझौता हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ छियानवे में, ये मुख्य समझौता था एच डी देवगौड़ा और जियांग जेमिन। जब जियांग जेमिन चीन के राष्ट्रपति थे, ये भारत दौरे पे आए थे, ठीक है, और जब ये भारत दौरे पे आए तब इन दोनों के मध्य एक समझौता हुआ, और ये समझौता हुआ था उन्नीस सौ छियानवे में। इसमें था कि हथियार के बिना युद्ध क्यों, तो आप देखते हो कि भी हथियार के बिना चाहिए तवांग में जो हुआ था या गलवान घाटी में जो हुआ था या जहां पे भी हिंसक झड़प आज तक भारत और चीन के जवानों के मध्य हुई है, उसके पीछे जो हिंसक झड़प ही होकर रह जाती है, गोलीबारी नहीं होती, उसके पीछे यह समझौता है। एच डी देवगौड़ा जिस समय भारत के प्रधानमंत्री थे उन्नीस सौ छियानवे में, उस समय चीन के राष्ट्रपति जियांग जेमिन भारत आए थे और उनके मध्य यह समझौता हुआ था। तो इसके समझौते के अनुच्छेद छह में, इसमें एक अनुच्छेद छह है जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि दो किलोमीटर, कितने किलोमीटर, दो किलोमीटर की सीमा के अंदर कोई भी गोलीबारी नहीं कर सकता, साथ ही ब्लास्ट नहीं कर सकता, और दस किलोमीटर यानी जो दस किलोमीटर की दूरी है उसके बीच में कोई भी वायुयान नहीं उड़ा सकता। यानी एलएसी की जो आपकी दूरी दिखा रखी है दस किलोमीटर की, उसमें कोई भी अब ये जो एलएसी है, ये देखो ये वाली, यानी इसकी दो किलोमीटर रेंज तक तो कोई फायर भी नहीं कर सकता, ठीक है। यहाँ पर नेपाल आ गया, ये छोटा सा हिस्सा फिर भारत का आएगा, फिर भूटान है और ये अरुणाचल प्रदेश का। तो ये इसको तीन भागों में बांटा गया है, एक तो वेस्टर्न सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर और ईस्टर्न सेक्टर। इस सीमा को तीन भागों में बांटा गया है, यानी इस पूरी सीमा में दो किलोमीटर, यानी दो किलोमीटर इधर और दो किलोमीटर इधर कोई भी गोलीबारी नहीं कर सकता। अगर गोलीबारी कर देता है तो क्या होगा, ये भी एक साथ में सवाल उठता है कि अगर मान लो कि कोई गोलीबारी कर दे तो, तो मैं आपको बता दूं, अभी जिस गलवान घाटी में जो इंसिडेंट हुआ था उसमें चाइना के ऊपर आरोप लगा था कि उन्होंने हथियार का प्रयोग किया है। <coughs> तो अगर वो कर लेते हैं तो इसका मतलब है कि उन्होंने उस समझौते को तोड़ दिया है, और अगर समझौते को तोड़ दिया है तो इसका मतलब है कि बाद में फिर या तो युद्ध की स्थिति बन जाती है, या तो युद्ध हो जाता है दोनों देशों के मध्य, और या फिर वापस कोई नया समझौता हो। अगर आप पिछले समझौते को नहीं मानते हो तो अगर आप उसके नियम तोड़ देते हो या तो कोई वापस समझौता हो, नहीं तो युद्ध की स्थिति बन जाती है। बाकी जब तक आप उस नियम को मानते हो तो कहने का मतलब है इसके दो किलोमीटर के एरिया में आप हथियार का प्रयोग नहीं कर सकते, और दस किलोमीटर के एरिया में आप कोई भी वायुयान नहीं उड़ा सकते, मतलब कि कोई भी जो डिफेंस से संबंधित अपना वायु यान है वो नहीं ऊपर उड़ा सकते। दोनों सेनाएं, चाहे चीन की हो और चाहे भारत की हो, ये इस समझौते के तहत। इसीलिए अभी गलवान घाटी में जो इंसिडेंट हुआ, फिर तवांग में हुआ, इससे पहले भी कई इंसिडेंट हुए हैं, हिंसक झड़पें हुई है। स्पेशली ये जो होती है हिंसक झड़पें, इसके पीछे जो मुख्य रीजन रहते हैं, कई राजनीतिक कारण रहते हैं। जैसे उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध हुआ था उसमें भी वहां का एक माओ करके लीडर था, उसके खिलाफ चीन में काफी नेगेटिविटी आ गई थी, तो उसने क्या किया, अपनी नेगेटिविटी को मिटाने के चक्कर में भारत में युद्ध कर दिया या भारत के कुछ हिस्से पे कब्जा कर लिया, तो उसकी वापस लोग वो बातें भूल गए, उसने जो कब्जा किया उसकी सराहना होने लगी। सेम अभी शी जिनपिंग का चल रहा है, उन कम्युनिस्ट पार्टी है चीन में, आपको पता है, और वहां पर उसकी खिलाफत बहुत ज्यादा चल रही है, तो बार बार भारत में पंप करता है। जिस प्रकार भारत में कोई भी पॉलिटिशियन पार्टी के लिए थोड़ा सा खतरा मंडराता था तो पाकिस्तान का नाम लेते हैं, पाकिस्तान में ये कर देंगे, पाकिस्तान में वो कर देंगे, पाकिस्तान की सेना डर गई, ये वो। तो ये राजनीति की भी कहीं ना कहीं चीजें अटकी हुई रहती है। लेकिन ये जो नियम है समझौते के, उसके अनुसार इन हिस्सों पर अटैक नहीं कर सकता। <coughs> ये तो पाकिस्तान ने दे दिया था, पाकिस्तान ऐसे फालतू आंख दिखाता रहता है। पता है उन्नीस सौ बासठ में जब इसका युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में चाइना से, तो उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान ने भी भारत के साथ युद्ध छेड़ लिया कि हाँ बढ़िया मौका है, अभी युद्ध कर लो। अब पाकिस्तान को नहीं पता रे ससुर के तेरा कितना जोर चलेगा है। और पाकिस्तान ने इस समय एक भ्रम और पैदा कर दिया कि दिल्ली से कराची तक एक सुरंग खोद रही है इंडिया। सुरंग काहे खोदेगी भाई, सुरंग खोदेगी उससे अच्छा तो पाकिस्तान ही खोदेगी इंडिया।
अब ये डर के मारे इतना अपना हिस्सा जो पीओके का था वो गिफ्ट में दे चुका है, लगभग 5180 किलोमीटर का हिस्सा चीन को, सिर्फ डर के मारे। इसका कोई लेना देना नहीं था, ना चीन ने इस पे हमला किया था ना कुछ और, सिर्फ डर के मारे कि भारत पे अटैक किया गया अपने पे ना कर दे, इसलिए करके दे दिया ये। अब आपको बता 2017 में जैसे हिंसक झड़प एक डोकलाम में भी हुई थी, जो भूटान, नेपाल और चीन, ये जो मध्य में जो हिस्सा था वहां पर। उसके बाद में ये गलवान घाटी है, इस वैली में जो हिंसक झड़प हुई थी, इंडिया साइड एलएसी और चाइना साइड एलएसी, ये जो एलएसी है ना, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये देखो ये जो गलवान घाटी में ये जो हिस्सा है, ठीक है, यहाँ पर वो इंसिडेंट हुआ था। अभी में लगभग हमारे 20 जवान शहीद हुए हैं और चाइना के भी काफी जवान शहीद हुए हैं यहाँ पर, लेकिन उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। छह महीने बाद उन्होंने 4 जवान बताए, जबकि ये पूरा झूठा है, ठीक है। एक कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा अपनी अधिगंता, कभी स्वीकार नहीं करेगा। वहाँ कम्युनिस्ट पार्टी चलती है तो सब कुछ उनकी मर्जी से होता है, वो चाहे वो दिखाते हैं मीडिया में, वो चाहे वो ना दिखाते, सच्चाई वो कभी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। अब हमको हमारे साइड की पता है, उनके साइड की उनको पता है, लेकिन आप सोचिए कि भारतीय 20 जवान अगर शहीद होंगे तो चाइना के 60 तो कम से कम ले ही लेंगे, क्योंकि लोंगेवाला में 120 जवानों ने पाकिस्तान को धूल चटा दी थी पूरे को, तो इनकी क्या औकात है भाई। इतने तो है ही नहीं कि ये इतने धुआंधार है। अभी देखा नहीं तवांग में कैसे घसीट घसीट के मार रहे थे लाठियों से और भग रहे थे, रेल बना रखी थी सौ की, यार इधर 20 जवान खड़े थे, उधर सौ की रेल बना रखी थी। तो ये बोल रहे हैं कि आपने 20 जवान शहीद हो गए इंडिया के, हमारे हुए ही नहीं, तो ये तो पूरी झूठी बात है। लेकिन जो गलवान घाटी में जो इंसिडेंट हुआ था ना, वो यहाँ पर हुआ था, ठीक है, इस जगह पर। तो, तो यहाँ पर लगभग चाइना के भी जवान शहीद हुए हैं और इंडिया के भी जवान शहीद हुए थे गलवान घाटी में। <coughs> ये उसी समय का नज़ारा है जहाँ बार बार हिंसक झड़प हो रही थी। अभी जो रिसेंटली हुआ था, हाँ, ये गलवान घाटी में इन्होंने चाइना ने जो हथियार के रूप में प्रयोग किया था ना, ये वो हिस्सा है, ये जो फोटो आप देख रहे हो, ये गलवान घाटी में चीन ने, क्योंकि हमेशा धोखेबाज ही रहा है, इसने गद्दारी की है, इसने पीठ पे वार ही किया है, वहाँ हथियार का प्रयोग नहीं कर सकते, गोलीबारी ये सब चीजें लिखी हुई है, तो उन्होंने गोलीबारी नहीं करके इस प्रकार के हथियार निकाले और इनका प्रयोग किया गया भारतीय सैनिकों पर, ठीक है। इस प्रकार के जो हथियार हैं उन्होंने बनाए, ये एक्चुअल फोटो है उनके हथियारों की, जिसका प्रयोग किया गलवान घाटी में भारतीय सैनिकों के ऊपर। और कुछ टेंट के बम्बू वम्बू का आपने भी सुना होगा, एक्चुअल में वो बम्बू नहीं थे, ये वाली चीजें थी जिनकी वजह से भारतीय सैनिकों को काफी नुकसान भी हुआ। अभी रिसेंटली जो हुआ था इंसिडेंट, वो हुआ था तवांग सेंटर, यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर, ये तवांग में, जहां पर भारतीय सैनिक इनको पीट पीट के बाहर निकाल रहे हैं, तवांग है। यहाँ पर अभी जो इंसिडेंट हुआ था, यहाँ पर भी चीन क्या एंट्री कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश में एंट्री करने की बार बार कोशिश कर रहा है, जहाँ पर इसको पीट के इनके जवानों को अभी भी बाहर निकाला है।
ताकतवर कौन है अभी? तो अभी आपको क्या लगता है कौन ताकतवर है? इंडिया इस स्थिति में है कि चीन से युद्ध जीत सके या चाइना इस स्थिति में है कि इंडिया से युद्ध जीत सके? तो मैं आपको बता दूं कि जिस समय उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हुआ था उस समय मुख्य जो हार का कारण था वो भारत की जो खुफिया एजेंसी की नाकामी थी। आज भारत की जो खुफिया एजेंसी है वो सबसे अलर्ट एजेंसियों में से एक आती है और चीन एक हल्की सी भी चुटपुट भी करता है तो उसको तुरंत पता चल जाता है। और तुरंत जैसे ही चीन ने अपना मूवमेंट बढ़ाया एलएसी के पास में, भारत ने भी तुरंत अपने पूरे सैनिकों को अलर्ट कर दिया। अब ऐसी स्थिति में कभी नहीं होगा कि भारत को चीन एक महीने में या एक छोटा सा रत्ती भर भी एक किलोमीटर का हिस्सा भी भारत का ले पाए, ऐसा कतई नहीं हो। जय हिंद, जय भारत।